दो साल नहीं यार, तीन साल शायद हो गए इस बात को, क्योंकि बात है 2020 की, जब यहाँ पे बेन टेन लाइव एक्शन की अजीब सी सुनामी आ गई थी और यहाँ पे फैंस लोग अपने सपने बुन रहे थे। यानी कि फैंस लोग चाहते थे कि tom holland, जो कि करंटली स्पाइडरमैन के रूप में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, वो भाई बेन टेनिसन का किरदार निभाए। और यहाँ पे काफ़ी सारे फ़ैन आर्ट ट्रेंडिंग में चले गए थे और बहुत ज़्यादा ट्रेंड पे चल रहा था Ben ten live action movie. किसी ने कहा था कि यहाँ पे नेटफ्लिक्स के पास राइट्स आ गए हैं, वो बेन टेन मूवी बनाएगा या फिर टीवी सीरीज़ बनाएगा, लेकिन तीन साल ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएंगे, ऐसा कुछ हुआ नहीं। ऊपर से यहाँ पे उसी फ़ैन आर्ट में tom holland ने खुद, हाँ साक्षात tom holland ने कमेंट किया था नो, यानी कि पहले उन्होंने क्लियर कर दिया था कि वो बेन टेनिसन के रोल के लिए ओपन नहीं है, वो नहीं करना चाहते हैं। हालांकि उस समय वो काफ़ी बिजी थे भाई, यहाँ पे स्पाइडरमैन की मूवीज़ आने वाली थी। इन सब के अलावा दोस्तों उनके और भी प्रोजेक्ट है जैसे कि अनचार्टेड, हालांकि वो खास चला नहीं, लेकिन इन सब के अलावा भी बेन टेन की पॉपुलैरिटी कम नहीं हुई। हालांकि जो भी बेन टेन अगला बनने वाला होगा वो यहाँ पे बेन टेन की वजह से फेमस होगा, ना कि कोई फेमस एक्टर वो उस बेन टेन को फेमस करेगा। ये बात तो पहले से क्लियर हो गई है। लेकिन यहाँ पे फैंस लोग अब भी सोच में डूबे हुए हैं कि बेन टेन लाइव एक्शन कब देखने को मिलेगी। देखो अगर क्लियरली बताओ तो अगर आप लोग इंटरनेट पर सर्च करेंगे कि बेन टेन लाइव एक्शन कब आने वाली है तो आपको ऐसे तमाम आर्टिकल्स मिल जाएंगे जहां पे आप लोग को ये न्यूज़ है वो न्यूज़ है, इस टाइप की खबरें मिलती रहेंगी, जहां पे आप लोग को कुछ एक डेट दी जाएगी कि इस डेट पे आने वाली है। लेकिन उस डेट पे जब आदमी पहुंचता है तो रियलिटी काफ़ी डिसअपॉइंटिंग होती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ऑडियंस को लाइव एक्शन बेन टेन का टेस्ट नहीं मिला है। रेस अगेंस्ट टाइम मूवी, ये सब मूवी जो आप लोग देखे हुए, ये काफ़ी फेमस थी और अच्छी भी थी एक समय के लिए जब हम लोग छोटे बच्चे थे। इन सब के अलावा अभी जो नए बच्चे आ रहे हैं जिनमें बेन टेन का क्रेज़ बढ़ रहा है, उनको लाइव एक्शन मूवी मांगता है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ तो है, अब लाइव एक्शन का ज़माना आ रहा है। यहाँ पे जितने भी कार्टून कैरेक्टर्स है, कॉमिक्स कैरेक्टर है, सब लाइव एक्शन में आने की कोशिश कर रहे हैं। उनमें से कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि कामयाब हो जाते हैं और कुछ का मजाक बना दिया जाता है, लेकिन फिर भी बेन टेन आएगी तो ऑडियंस को इससे काफ़ी उम्मीदें हैं। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये जो प्रोजेक्ट अगर वाकई में लाइव एक्शन में अनाउंस हो गया तो ऑडियंस इसे वेब सीरीज़ के रूप में देखना चाहेगी कि ऑडियंस इसे थिएटर्स ग्रुप में एंजॉय करना चाहेगी। तो बहुत सी ऑडियंस इस बात पे एग्री करती है कि अगर बेन टेन को वेब सीरीज़ के रूप में लाया जाए तो ऑडियंस काफ़ी डिटेल में इसको एंजॉय कर पाएगी। क्योंकि अगर हम लोग देखें कार्टून एपिसोड्स तो हर एक एपिसोड में अपने आप में एक अजीब से मिशन होते हैं जो कि ऑडियंस देख के काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है। दोस्तों सिर्फ बात बेन टेनिसन की नहीं है बल्कि उनके दस एलियन की है, और मूवी में ऐसा पॉसिबल नहीं कि आप एक ही मूवी में दसों के दस एलियन दिखा दिए या फिर उनका अल्टीमेट रूप दिखा दिए। तो सबसे बेस्ट तरीका होगा इसको प्रेजेंट करने का, वो होगा टीवी सीरीज़, जहाँ पे स्टूडियो के पास पूरा टाइम होगा स्टोरी को डेवलप करने का और एलियंस की खूबी बताने का।
यानी
कि एक लाइन में समझाया जाए तो ये जो प्रोजेक्ट है इसको जो जस्टिस मिलेगा वो वेब सीरीज़ के रूप में मिल सकता है। हालांकि हम लोग बात करें एक्टर की कि कौन आ सकता है कौन नहीं, तो उसके बारे में बाद में बात होगी। लेकिन अभी यहाँ पे स्टूडियो इतना रिस्क लेने से डरता है कि यहाँ पे बेन टेन काफ़ी अच्छा कैरेक्टर है जो कि एनिमेशन में काफ़ी अच्छा चल रहा है।
लेकिन वेब सीरीज़ में या फिर मूवी में उतना अच्छा चलेगा कि नहीं, ये स्टूडियो को जानना है। हालांकि अभी आप लोग को याद होगा कि पिछले साल यानी कि 2023 में हम लोग ने वन पीस लाइव एक्शन देखा था नेटफ्लिक्स पे, और वो काफ़ी कमाल का था और उसके अच्छी तरह पॉपुलर होते ही उसका सेकंड सीज़न भी रिन्यू हो गया था, जिसकी वजह से यहाँ पे एक चीज़ तो है कि फैंस लोग को कोई चीज़ भी दो, अगर उनको पसंद आती है तो फैंस लोग उसे ऊंचाई पे पहुँचा देती है, और नहीं पसंद आती तो क्या हाल होता है वो फैंस लोग अच्छी तरह जानते ही हैं। लेकिन फ़िलहाल दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोग से पूछना चाहूँगा कि Ben 10 के रोल के लिए क्या tom holland आपको अब भी परफेक्ट लगते हैं, यानी कि 2024 में, या फिर आपके दिमाग में कोई और एक्टर चल रहा है? ये बात कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, या फिर दूसरे क्वेश्चन के जवाब दे दीजिएगा कि अगर आपको Ben 10 की वॉच मिल जाती है तो आप सबसे पहले कौन सा एलियन बनना पसंद करेंगे और क्यों?